तो आज हम लोग बात करने वाले हैं single page application in React JS के बारे में। And trust me this is a very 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 important thing because with the help of this single page application you can have pages in your React JS application. जैसे आपने देखा होगा बहुत सारी एप्लीकेशंस होती हैं, उसमें मल्टीपल पेजेस होते हैं। ठीक उसी तरह से आप भी अपनी React application में मल्टीपल पेजेस ला पाओगे using the concept of single page application. अब ये Single Page Application सिर्फ और सिर्फ आपको मल्टीपल पेज ही नहीं देती है, ये आपके मैं कहूँगा वेबसाइट को ज़्यादा ऑप्टिमाइज बनाती है और ज़्यादा बेहतर बनाती है। अब ये कैसे होता है, चलिए समझते हैं उसे। तो बात करें Single Page Application की, उससे पहले ये समझ लेते हैं कि हमारे ट्रेडिशनल वेब में जब हम लोग Single Page Application use नहीं करते हैं तब क्या दिक्कत होती है, तब हमें ज़्यादा अहमियत समझ में आएगी कि single application single page application की क्या अहमियत है। तो मान लेते हैं कि ये हमारा क्लाइंट है, या फिर आप कह सकते हो हमारा ब्राउज़र है, और ये है हमारा सर्वर जहाँ पे हमारी वेबसाइट से रिलेटेड जो भी डेटा होता है, जो भी फाइल्स होती हैं, वो हमारे सर्वर पे होती हैं, right. This is how a website works, जहाँ पे हम क्लाइंट से, हमारे ब्राउज़र से एक रिक्वेस्ट भेजते हैं। तो जैसे आप देखोगे यहाँ पे मैंने लिखा W W W dot X Y Z dot com, और इसके थ्रू एक रिक्वेस्ट जाएगी हमारे सर्वर के पास, और सर्वर उस रिक्वेस्ट का एक रिस्पॉन्स देगा और हमें हमारी वेबसाइट ला करके दे देगा। और फिर ये जो वेबसाइट की कंटेंट है, जो, जो कि हमारा H T M L, C S S, JavaScript है, उसको वो हमारे ब्राउज़र पे एक तरह से कह सकते हो लोड कर देगा, या फिर हमारा ब्राउज़र उसको लोड कर देगा। और इस तरह से हमारी वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और आप देखते हो कि किसी भी वेबसाइट को आप ओपन करते हो तो कुछ इसी तरह की चीज़ होती है। अब let's say अगर मैं इस वेबसाइट में, जैसे कि आप देख सकते हो कि एक प्रोडक्ट पेज भी है, जैसे यहाँ पे एक होम पेज है जो कि अभी हम लोग ओपन करे हुए हैं, और एक है हमारा प्रोडक्ट पेज। Let's say अगर यूज़र ने यहाँ पे प्रोडक्ट पेज को क्लिक किया तो इस पर्टिकुलर प्रोसेस में क्या होगा? भाई सीधी सी बात है, अब इस पर्टिकुलर प्रोसेस में ये होगा कि हमारा प्रोडक्ट पेज ओपन होगा, और प्रोडक्ट पेज, क्योंकि भाई ये एक ट्रेडिशनल वेब है और क्योंकि प्रोडक्ट पेज अभी हमारे पास है नहीं, तो हम क्या करेंगे? सीधी सी बात है, हम अगेन एक रिक्वेस्ट भेजेंगे सर्वर को कि हे भाई सर्वर, प्लीज़ मुझे ये प्रोडक्ट पेज ला के दे दो ताकि मैं उसको अपने ब्राउजर पर दिखा सकूँ, क्योंकि यूज़र ने इसकी रिक्वेस्ट की हुई है। तो सर्वर फिर क्या करेगा, एक रिस्पॉन्स भेजेगा और पूरा जो बंडल है प्रोडक्ट पेज का वो हमारे ब्राउजर पे आके डाल देगा कि यार ये लो, तुम्हें प्रोडक्ट पेज चाहिए था, कि रहा प्रोडक्ट पेज। और फिर हमारा ब्राउजर क्या करेगा, वो सारा जो बंडल है उसको लोड करेगा और हमारी यहाँ पे एप्लीकेशन, हमारा जो प्रोडक्ट पेज है बेसिकली वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब ये जो आपने अप्रोच देखा, इसमें एक्चुअली में एक प्रॉब्लम है, एक्चुअली में एक क्या बहुत सही प्रॉब्लम है। पहली प्रॉब्लम तो ये है कि अगर आप ध्यान से देखो, यहाँ पे जो यूजर एक्सपीरियंस होगा वो इतना अच्छा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आप देखो अभी मैं होम पेज पे था, अब मैंने प्रोडक्ट पेज की रिक्वेस्ट की, तो इसमें क्या होगा, थोड़ा बहुत टाइम लगेगा। भाई सीधी सी बात है ना, मैं अभी होम पे हूँ, अगर मैं एक पर्टिकुलर पेज की रिक्वेस्ट करता हूँ तो पहले एक रिक्वेस्ट जाएगी सर्वर के पास, सर्वर फिर मुझे रिस्पॉन्स देगा। डेफिनेटली ये कोई तीन चार घंटे का प्रोसेस नहीं होगा, बट हाँ ये है कि भाई थोड़ा बहुत तो लैग होगा और फिर जा करके हमारा ये पेज यहाँ पे लोड होगा।
दूसरी प्रॉब्लम इसमें यह है कि यार फालतू में मैं सर्वर को बार बार कॉल करूंगा हर एक पेज के लिए। मतलब अभी देखो ना, अभी तो मैंने चलो होम और प्रोडक्ट लिखा हुआ है, हो सकता है यहाँ पे तीसरा, चौथा, पांचवा, कितने सारे यहाँ पे पेजेस हो सकते हैं। मतलब हर पेज के लिए मैं बार बार सर्वर को रिक्वेस्ट करूंगा, सर्वर के रिसोर्सेज को फालतू में बार बार वेस्ट करूंगा। वेस्ट भी क्या करूंगा भाई, क्योंकि यूजर को चाहिए तो भाई यूजर सर्वर को देना पड़ेगा, तो सर्वर को बार बार मैं कॉल करूंगा, सर्वर फिर मुझे देगा, और इसके थ्रू क्या होगा, मतलब बार बार मैं सर्वर पर एक तरह से स्ट्रेस डालूंगा। थर्ड चीज़ यहाँ पे ऐसी भी है कि मैं यहाँ पे बहुत सारे कंटेंट ऐसा है, अगर आप ध्यान से देखो, जो कि हम रीयूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो हमारा नैव बार है और ये जो हमारा फुटर एरिया है, ये एक ऐसी चीज़ है जो कि हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं। Why why do we need again and again this nav bar and footer area? Because ये तो सेम है ना, ये दोनों तो स्टैटिक रहता है ज़्यादातर वेबसाइट्स में। अगर आपने देखा हो तो होम क्या चेंज होता है, मतलब home as in sorry nav bar क्या कभी चेंज होता है, क्या फुटर एरिया कभी चेंज होता है? फुटर एरिया में सोशल मीडिया लिंक्स होती हैं, आपके नैव बार में आपके मतलब वही होम होम मेन्यू वेन्यू सब होता है। तो ये दोनों तो ऐसी चीज़ें जो हमेशा स्टैटिक रहती हैं। तो जब मैं बार बार पेज की रिक्वेस्ट कर रहा हूँ तो मैं पूरे पूरे पेज को एक तरह से मंगवा रहा हूँ और पूरे पूरे पेज में ये सब कुछ आ रहा है, जिसमें कि फालतू में मैं फुटर एरिया, होम प्रोडक्ट, इन सबको भी फालतू में यहाँ से मंगवा रहा हूँ, जबकि मैं इनका रीयूज़ कर सकता हूँ, राइट। और जब मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ तो अगेन यहाँ पे हमारा पेज रीलोड भी होता है। अगर आप ध्यान से देखोगे जब भी हम कोई रिक्वेस्ट करते हैं तो हमारा पेज एक बार थोड़ी देर के लिए ऐसे रीलोड होता है, जो कि अगेन एक थोड़ा सा मैं कहूँगा ख़राब यूज़र एक्सपीरियंस देता है। थोड़ा क्या कभी कभी तो बहुत ख़राब एक्सपीरियंस दे देता है अगर बहुत ज़्यादा देर वो लोड वाला ऑप्शन दिखा रहा हो तो। तो these are the problem जब हम लोग Single Page Application यूज़ नहीं करते हैं। तो अगर यही सेम चीज़ हम लोग Single Page Application के थ्रू करें तो समझते हैं कि क्या होगा। अब ध्यान से देखो तो जैसे ये मेरी वेबसाइट है, ये मेरा क्लाइंट है। अब ये अगेन वही करेगा W W dot X Y Z dot com और सर्वर पे एक रिक्वेस्ट जाएगी, सर्वर हमें एक रिस्पॉन्स भेजेगा और सर्वर जो हमें रिस्पॉन्स भेजेगा उसमें पूरी H T M L, C S S, JavaScript की फाइल्स होंगी। अच्छा, इस बार क्या होगा, इस बार कुछ स्पेशल हो सकता है। स्पेशल ये हो सकता है कि अगर हम लोगों ने Single Page Application यूज़ की है तो इस H T M L, C S S, JavaScript में ही हमें पूरा पूरा बंडल मिल जाएगा हमारी वेबसाइट का। मतलब अभी आपको समझ में आएगा। तो जैसे ही मैं ये करूँगा डेफिनेटली फिर से ये पेज को लोड किया जाएगा हमारे ब्राउजर में और हमारे पेज, हमारे पास यहाँ होम पेज है, मेरा हमारा होम पेज आ जाएगा, राइट। अब अगेन यूज़र ने यहाँ पे प्रोडक्ट पेज पे क्लिक किया। जैसे ही वो प्रोडक्ट पेज पे क्लिक करेगा तो आप सोचोगे कि अब फिर से एक रिक्वेस्ट जाएगी सर्वर के पास, बट ऐसा नहीं है। जैसा कि मैंने बोला था कि हमें सर्वर जो है वो पूरा पूरा बंडल ला करके ब्राउजर पे दे देगा। तो जब यूज़र यहाँ प्रोडक्ट पेज पे क्लिक भी करेगा तो यहाँ पे कोई भी रीलोड नहीं होगा और हमारा प्रोडक्ट पेज ऑटोमेटिकली यहाँ पे हमें शो होने लगेगा। अब आप कहोगे ये कैसे हो सकता है यार, प्रोडक्ट पेज तो हमने रिक्वेस्ट ही नहीं की। सही बात है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होगा, यहाँ पे हमारा जो खेल है वो जावास्क्रिप्ट करेगा। JavaScript using its DOM manipulation ये हमें प्रोडक्ट पेज ला करके दे देगा। मतलब कि पहले से ही मेरे पास सब कुछ होगा, बस जावास्क्रिप्ट क्या करेगा, वो जो हिडन चीज है उसको हमें डिस्प्ले करा के दे देगा। मतलब ये जो प्रोडक्ट पेज है वो पहले से ही मेरे पास था, बट अब जावास्क्रिप्ट ने क्या कर दिया, उसको हमारे लिए विजिबल करा दिया। और साथ ही साथ ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे आप सर्वर पे रिक्वेस्ट नहीं भेज सकते, बिल्कुल भेज सकते हो। Let's say इस प्रोडक्ट पेज में किसी पर्टिकुलर डेटा की रिक्वायरमेंट है तो उस पर्टिकुलर केस में डेफिनेटली आप फिर सर्वर को रिक्वेस्ट भेजोगे और सर्वर फिर आपको रिस्पॉन्स दे देगा। तो यहाँ पे आप जावास्क्रिप्ट का यूज कर सकते हो कि यार आपने रिक्वेस्ट भेजी फिर आपके पास रिस्पॉन्स आ गया।
तो वो आप कर सकते हो, उसमें कोई डाउट नहीं है। बट जो मोस्ट ऑफ द कंटेंट है जो कि आप कह सकते हो स्टैटिक रहेगा या फिर ऐसी चीज़ है जो कि आप जानते हो कि ये वो बदलने नहीं वाली ज़्यादा, तो उस तरह के कंटेंट को हम पहले ही से अपने ब्राउज़र पे ले आएंगे। सब कुछ ब्राउज़र पे ही होगा ज़्यादातर सारा काम। बस हाँ, हमें कोई डेटा की रिक्वायरमेंट होगी तो हम सर्वर के पास जाएंगे, वरना हम फिर से अपने पेज को रीलोड नहीं करेंगे। अब इससे होगा क्या कि हमारे सर्वर पे भी लोड कम पड़ेगा, हमारा जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो भी अच्छा हुआ, क्योंकि यहाँ बार बार रीलोड नहीं हो रहा है। क्योंकि आपने देखा मैंने यहाँ होम पर था, बस मैंने प्रोडक्ट पे क्लिक किया and I am into product page. अब ये हम लोग करेंगे भी, डोंट वरी, अभी हम लोग ये देखेंगे भी कि ये कैसे किया जाता है, प्रैक्टिकली इसे हम लोग करेंगे, but you can see this is how it goes. तो अब Single Page Application होती क्या है? Single Page Application आप जैसे कि देखोगे is a web application that loads a single HTML page and dynamically updates its content as the user interacts with the app. तो जैसे अभी हम लोगों ने देखा, हम होम पे थे, हमने पेज पे प्रोडक्ट पे क्लिक किया और डायनामिकली हमारे पास प्रोडक्ट पेज आ गया, राइट। और इसका क्या मतलब है? This means that instead of loading entirely new pages from the server, अब मैं बार बार कोई नया पेज लोड नहीं कर रहा हूं, मैं SPA use करेगा JavaScript to update the page content without requiring a full page refresh. And this is what single page application is. तो चलिए अब इसको हम लोग करके समझते हैं with the help of React JS. तो चलिए समझते हैं Single Page Application को with the help of an example. अब मेरे सामने इस समय विजुअल स्टूडियो कोड पे आप देखोगे एक बहुत ही सिंपल सी मैंने मतलब सिंपली यहाँ पे React JS को इंस्टॉल करके रखा हुआ है, सब कुछ मेरे पास है। ये मेरे पास एक ऐप कंपोनेंट है और लेट से मैं एक और कंपोनेंट बनाता हूँ, ठीक है। तो मैं एस आर सी फोल्डर में जाऊँगा, एक नया फोल्डर बनाऊंगा। अब क्योंकि यहाँ पे हम लोग पेजेस क्रिएट करेंगे तो मैं इस फोल्डर का नाम रखूंगा पेजेस। अब ये कंपलसरी नहीं है, अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे इसका नाम कंपोनेंट्स देना है तो आप दे सकते हो, बट जो नॉर्मली कन्वेंशन होता है वो ये होता है कि अगर आप आ, मतलब एप्लीकेशन बना रहे हो जिसमें कि मल्टीपल पेजेस आप रखने की सोच रहे हो तो पेजेस वाले फोल्डर में रखो, तो इससे थोड़ा ढूंढने में आसानी रहती है। तो मैंने पेजेस एक फोल्डर बनाया, इसके अंदर एक नया फाइल बनाता हूँ, इसका नाम रख देंगे होम डॉट जे एस एक्स। तो ये हो गया होम डॉट जे एस एक्स। अब मैं क्या करूँगा, सिंपली यहाँ पे कंपोनेंट बना लेते हैं होम, और इसको यहाँ पे एक्सपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट होम, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं और यहाँ पे कुछ रिटर्न करा लेते हैं। लेट्स से इसका मैं नाम रख देता हूँ एच वन और होम पेज, और इसी की तरह एक और पेज बना लेते हैं। लेट्स से इसका नाम रख देते हैं फॉर एग्जांपल, इसका नाम रख देते हैं कोर्सेज, चलो कोर्स डॉट जे एस एक्स, चलो। और इसको भी यहाँ से ऐसे मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पेस्ट करूँगा और यहाँ पे लिख देता हूँ कोर्स। तो मैंने यहाँ पे दो कंपोनेंट्स बनाए, राइट। अब इन कंपोनेंट्स का हम लोग यूज करेंगे। तो let me just make some changes, course page, चलो। अब लेट्स से मैं होम कंपोनेंट को और कोर्स कंपोनेंट को एक्सेस करना चाहता हूँ, ठीक है। So what can I do here? पहली चीज तो लेट्स से मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ होम कंपोनेंट को, ठीक है, होम फ्रॉम इस समय हम लोग करंट डायरेक्टरी पेजेस और उसके अंदर है हमारा होम कंपोनेंट। चलो, और मैं लेट से यहाँ पे होम कंपोनेंट को यूज़ कर लेता हूँ। तो ये तो हो गया मेरा होम कंपोनेंट, ठीक है। अगर इसे रन करें npm, okay not npm, npm run dev, right, okay, let me cd into client, cd client, npm run dev, ठीक है, इसको रन करते हैं, ठीक है। तो आप देखोगे इस समय मेरा होम पेज यहाँ पे आ रहा है, जो कि आना भी चाहिए क्योंकि मैंने ऐप कंपोनेंट के एकदम अंदर इसे बनाया हुआ है होम कंपोनेंट को, तो ये मेरे यहाँ पे आ भी रहा है, ठीक है। अब लेट्स से मैं होम कंपोनेंट पे जाता हूँ और मैं होम कंपोनेंट से कोर्स वाले कंपोनेंट को एक्सेस करना चाहता हूँ, मतलब पेज को एक्सेस करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मेरे पास क्या ऑप्शन है? मेरे पास एक ऑप्शन ये है कि मैं यहाँ पे इस तरह से लूँ, इसको यहाँ से कट, यहाँ पे एक फ्रेगमेंट और यहाँ पे मैंने इस तरह से पेस्ट किया, और मैं यहाँ पे क्या करूँ, एक ए एच रेफ लगा दूं और मैं इसके थ्रू कोशिश करूं कि यार मैं किसी तरह से कोर्स पेज को एक्सेस कर लूं। मतलब कि यहाँ पे मैं ऐसे करूं कोर्स, तो एक तरीका तो मेरे पास ये है कि मैं ऐसा कुछ करूं कि यहाँ पे एक एच रेफ टैग लगा दूं और जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूं, एच रेफ वाले टैग के बटन पे, जैसे यहाँ पे लिख दो लेट से कोर्सेज ऐसे, ठीक है, जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूं तो मैं इस कोर्सेज वाले पेज पे पहुंच जाऊं। तो ये हम लोग नॉर्मली जब जावास्क्रिप्ट में करते हैं तो इसी तरह से करते हैं। एच टी एम एल अगर आपने देखा हो, एक एच रेफ लगा दिया और इससे हम अपने कोर्सेज वाले या जिस भी कंपोनेंट में हमें पहुंचना है हम आराम से पहुंच सकते हैं। But the problem in this approach is कि अगर आप इस तरह से अपने कंपोनेंट तक या फिर अपने पेज तक पहुंचने की कोशिश करोगे तो उसमें क्या होगा, आपका पेज जो है ना वो रीलोड हो जाएगा। Let me tell you what I am saying, minute से ये है, ओके। अब आप देखो यहाँ पे मेरे पास कोर्सेज के लिए एक आ गया है, ठीक है। अभी मैं अगर कोर्सेज बटन पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे मैं यहाँ पे स्लैश कोर्सेज पे पहुंच गया हूँ, बट डेफिनेटली अभी हम लोग वहाँ कोर्स वाले पेज पे नहीं पहुंचे हैं। But what I want to show you is कि जब मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ, इस कोर्सेज वाले बटन पे जिसपे मैंने एच रेफ लगाया है, और मैं सोचता हूँ कि इसके थ्रू मैं कोर्सेज वाले पेज तक पहुंच जाऊंगा, तो प्रॉब्लम ये होगी कि जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा आप देखोगे कि हमारा पेज रीलोड हो रहा है, राइट। एक बहुत तेजी से यहाँ पे पेज रीलोड हो रहा है। अब ये पेज रीलोड इसलिए हो रहा है क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये तुरंत से सर्वर के पास जा रहा है, एक H T T P request server की तरफ पहुंच रही है जो कह रही है कि भैया मुझे कोर्स वाला पेज ला के दो, स्लैश कोर्स पे जो भी आपके पास है, जो भी पेज है वो मेरे पास ला कर दो। तो ये जो हम कर रहे हैं this is not a good practice, because इससे हमारा जो कंपोनेंट है वो पूरे पूरा रीलोड हो रहा है, हम सर्वर से रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं, and this is as I said this is a like this is not a single page application for now, क्योंकि हम हर एक पेज के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं सर्वर से। तो इंस्टेड ऑफ दिस हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यूज करेंगे एक चीज का जिसे हम कहते हैं रिएक्ट राउटर डॉम। तो मैं यहाँ पे टर्मिनल को चाहे तो स्प्लिट कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं एक चीज इंस्टॉल करूंगा, एक पैकेज इंस्टॉल करूंगा जिसे हम कहते हैं React राउटर डॉम। और इस React राउटर डॉम का इस समय आपको मैं वर्जन दिखा दे रहा हूँ। मैं इस समय करंटली यूज़ कर रहा हूँ इसका वर्जन React राउटर डॉम का 6.16। तो मैं सिक्स वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। कहीं कहीं पे आप फिफ्थ वर्जन भी देखोगे यूज़ होते हुए, बट अब सिक्स वर्जन जब से आया तो अब आप सिक्स वर्जन यूज़ करते हैं और ज़्यादा ईजी भी पड़ता है ये। तो मैंने ये इसलिए बता दिया कि अगर इन फ्यूचर कभी चेंज हो तो घबरा मत जाना, हम लोग अभी सिक्स वर्जन यूज़ कर रहे हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, इस React राउटर डॉम को यूज़ करने के लिए मैं सिंपली पहले तो इसे इंपोर्ट करूँगा और इसमें से मैं दो चीज़ें इंपोर्ट करूँगा। एक है हमारा राउटर प्रोवाइडर और दूसरा है हमारा basically create browser router from React router DOM. अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आऊँगा और मैं करूँगा कॉन्स्ट, एक वेरिएबल बना लेते हैं राउटर, और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा क्रिएट ब्राउज़र राउटर का, और इसके अंदर बेसिकली मैं एक एरे पास करूँगा और इस एरे में मैं बेसिकली ऑब्जेक्ट्स पास करूँगा और ऑब्जेक्ट्स में मैं कुछ चीज़ें मेंशन करूँगा, जैसे कि पाथ, जैसे मैंने कहा स्लैश, जैसे उन्होंने पेजेस के लिए देखा था ना स्लैश कोर्सेज, उसी तरह से यहाँ पर मैंने कहा स्लैश, और यहाँ दूसरी चीज़ में होगा हमारा एलिमेंट, और यहाँ पे मैं लिखूंगा होम, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हमारे स्लैश वाले पाथ पे होम कंपोनेंट हो, तो मैंने होम कंपोनेंट इंपोर्ट भी किया हुआ है। अब इसकी वजह से ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बट चलो ठीक है, अभी हटा देंगे इसे। ठीक उसी तरह से मैं एक और पाथ बनाना चाहता हूँ, लेट्स से, ओके, और ये पाथ इस बार होगा मेरा कोर्सेज को लेकर। और अगेन अब आप समझ ही गए होंगे क्योंकि हमें कोर्स वाले पेज पे पहुंचना है, तो मैं यहाँ पे करूँगा कोर्स। ओके, तो अभी उन्होंने कोर्स वाले कंपोनेंट को इंपोर्ट नहीं किया है, so that's why I think we have this error. तो इसको भी कर लेते हैं इंपोर्ट। तो यहाँ पे मैं करता हूँ इंपोर्ट कोर्स, और मैंने इसको भी इंपोर्ट कर लिया। ओके, मैंने यहाँ पे कुछ गड़बड़ किया। ओके, मैंने sorry, it should be an object, मैंने कल ही पेरेंथेसिस क्लोज नहीं किए थे, अब ठीक है। तो हमारा ये, तो बेसिकली हमने क्रिएट ब्राउजर राउटर में क्या भेजा, हमने एक एरे भेजी और उस एरे में हमने क्या किए, कुछ ऑब्जेक्ट्स भेजे, जिसमें कि हमारी पहला आप कह सकते हो की था पाथ और दूसरा की, दूसरा की है हमारा एलिमेंट। तो पहले वाले में हमने पाथ में क्या मेंशन किया, जो भी यूआरएल पे हम जाना चाहते हैं, और दूसरे वाले में जिस कंपोनेंट पे हम जाना चाहते हैं। और फिर हमने दोनों कंपोनेंट को यहाँ पे इंपोर्ट भी करा के रखा हुआ है, बिकॉज अब हम लोग इनका यूज़ करने वाले हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, in order to access these मैं यहाँ पे राउटर प्रोवाइडर का यूज़ करूँगा, यहाँ राउटर मेंशन करूँगा और इसके अंदर ये जो राउटर है मैं इसको यहाँ पे पास कर दूंगा, एंड दैट्स इट। अब अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, ओके, मैंने क्या हुआ यहाँ पे, ओके ठीक है, Let's refresh this. अभी हम लोग होम पेज पे हैं, ठीक है। अगर अब मैं जाता हूँ कोर्स पे, ओके मेरे पे कुछ इशू आ रहा है, लेट मी चेक कि मैंने यहाँ पे कुछ गड़बड़ मेंशन किया है कि कोर्सेस कर दिया मैंने। Let's have courses, course here for now, ठीक है। और आप देखो कि जैसे ही मैंने यहाँ पे किया स्लैश कोर्स तो मेरे यहाँ पे कोर्स आ गया। अभी मैं होम पेज पे हूँ, if I am doing slash course और मैं कहता हूँ enter, so now I am at course पे। I know अब आप सोच रहे होगे मतलब how this is an example of single page application, ये मतलब यहाँ पे तो मैं बार बार यूआरएल पे कुछ डालता हूँ और यहाँ से तो पेज रीलोड होता हुआ दिख रहा है। सही बात है, अभी आपको पेज रीलोड होता हुआ दिख रहा है क्योंकि मैं बार बार यहाँ पे यूआरएल पे मेंशन कर रहा हूँ चीज़ों को, जिसकी वजह से ये पेज रीलोड हो जा रहा है। And definitely this is also not a very nice way जिसके थ्रू मतलब मैं चाहूँ कि मेरा यूज़र जो है वो इस तरह से पेजेस को एक्सेस करे, राइट। तो इसके लिए मेरे पास अब एक दूसरा तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि मैं होम कंपोनेंट पे जाऊंगा और मैं यहाँ पे एक इंपोर्ट करूंगा लिंक का फ्रॉम React राउटर डॉम। अगर मैं यहाँ पे अभी के लिए इसको सेव करता हूँ फॉर एग्जांपल से अभी के लिए मैं अगर जाता हूँ कोर्सेज पे, so if you will see now, क्योंकि हम लोगों ने मेंशन कर दिया। अच्छा मैं एक चीज़ बताना भूल गया, अभी आप देखो मैंने यहाँ पे एच रेफ यूज़ किया हुआ है, ठीक है, मैंने एच रेफ यूज़ किया हुआ है और स्लैश कोर्स किया हुआ है, ठीक है। और इस समय मैं होम पेज पे हूँ, अभी हम लोगों ने लिंक का यूज़ नहीं किया जो अभी हम लोगों ने इंपोर्ट किया है। मैं अगर अब इसके थ्रू अगर जाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे देखो करूंगा courses, so you will see कि यहाँ पे बहुत तेजी से क्या हुआ, रीलोड हुआ, राइट, कोर्सेज रीलोड हुआ। बट अब देखना, अब मैं इस एच रेफ को यहाँ से हटा दूंगा। Instead of this what I will do is I will use link. So I will say link और इसमें मैं मेंशन कर दूंगा टू और इसके अंदर मैं लिख दूंगा कोर्सेस, कोर्स बेसिकली, और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कोर्स। चलो मैंने किया save. Again going back, let's go back, refresh. Now if you will see when I will click on this, ध्यान से देखना, अब ये रीलोड नहीं हो रहा है। देखना अभी जब मैंने एच रेफ यूज किया था तो यहाँ पे ये रीलोड होता था। अब ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, नथिंग, सी कुछ भी यहाँ पे रीलोड नहीं हो रहा है। And this is an example of a single page application. तो मेरे बंडल में इस समय सब कुछ रखा हुआ है और बस मुझे यहाँ पे अब खेलना है, मतलब किसके साथ खेलना है, कंपोनेंट के साथ खेलना है। सब कुछ मेरे पास पहले से है। यूजर को क्या लगेगा कि ये एक अलग पेज है, इवन दो सब कुछ एक ही पेज में उसको मिल चुका है, बट यूजर को क्या लग रहा है कि अलग अलग पेज है। क्यों? क्योंकि वो जब इस पर क्लिक करेगा कि हाँ यार देखो यहाँ यूआरएल तो चेंज हुआ है ना, मतलब ये डिफरेंट पेज है, उसके लिए तो यही है जब वो क्लिक करेगा। But at the end of the day आप ध्यान से देखो, this is not a different page, बस हम लोगों ने कंपोनेंट एक तरह से शिफ्ट कर दिया है। Earlier we were using home component, now it's like a shift, taking a shift to a course page component.
And this is what it is, right? So let's have a quick summary. पहले हमने किया क्या है ताकि सब हमारे दिमाग में एकदम आ जाए। बहुत सिंपल चीज़ होती है, कुछ ऐसा इसमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। पहली चीज़ हमें क्या करना है, पहले तो भाई हमें इन दोनों चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। ये याद कैसे रहेगा? प्रैक्टिस के थ्रू। याद याद मुझे भी कभी कभी नहीं रहता है। So it's something which is you practice, और फिर जब आप ज़्यादा प्रोजेक्ट बनाने लगोगे आपके दिमाग में ये सब टर्म्स याद रहेंगे। फिर उसके बाद मैंने सिंपली क्रिएट ब्राउजर राउटर के थ्रू क्या किया, मैंने पाथ क्रिएट किए और एलिमेंट क्रिएट किए। और ये क्रिएट ब्राउजर राउटर कुछ ऐसी भयंकर चीज़ नहीं है। इसमें अगर ध्यान से देखो एक एरे है, एक एरे में मैंने ऑब्जेक्ट्स पास किए हैं। It is an array of object, और ऑब्जेक्ट में दो आपके कीज हैं या फिर कह लो प्रॉपर्टीज हैं, एक है पाथ और दूसरा एलिमेंट। एलिमेंट में होगा आपका कंपोनेंट और पाथ में होगा आप जिस जगह जाना चाहते हो, दैट्स इट। फिर आपने क्या किया, अगर आपको इसको यूज करना है, अब आपने तो इसको बना तो लिया है, बट अगर आपको इसको यूज करना है तो आपको इस राउटर प्रोवाइडर वाले पैकेज का यूज करना होगा। आपने सिंपली राउटर प्रोवाइडर लिखा और राउटर के अंदर आपने इस वाले राउटर वेरिएबल को पास कर दिया, एंड दैट्स इट, आपका काम हो गया। आपने यहाँ पे अपना काम कर लिया है। कौन सा काम? मतलब कि आपने एक तरह से बोल दिया कि पाथ स्लैश पे होम कंपोनेंट होगा, स्लैश कोर्स पे कोर्स कंपोनेंट होगा। और अगर आपको चाहिए कि यार मुझे नेविगेट भी करना है, क्योंकि हमने देखा ना अभी वेबसाइट्स पे हमने विजिट किया था, वहाँ पे नेविगेशन बार था, तो मुझे नेविगेट भी तो करने का मन करेगा, क्योंकि भाई यूजर थोड़ी बार बार जाएगा स्लैश कोर्स लिखेगा स्लैश कुछ और लिखेगा। तो उसके लिए ऑप्शन क्या है कि मैं यहाँ पे एक लिंक लगा दूंगा, और एच क्यों नहीं लगाऊंगा, बिकॉज एच लगाया तो बार बार एक नई रिक्वेस्ट जाएगी जो मैं नहीं चाहता, मेरा कंपोनेंट पूरा रीलोड हो जा रहा है। मैं चाहता हूँ कि मैं लिंक का यहाँ पे यूज करूँ जिसके थ्रू मैं एक पेज से दूसरे पेज में आराम से नेविगेट कर सकता हूँ, जो कि मैंने यहाँ पे किया। इसी तरह से अगर आपको लेट्स से यहाँ पे बनाना है, आप यहाँ पे भी कर सकते हो। आप सिंपली यहाँ पे इसको कॉपी कर लो और यहाँ पे इसे पेस्ट कर लो, और इसके बाद सिंपली इस लिंक को कॉपी करो, and definitely you need to make sure कि आप एक ही एलिमेंट पास ऑन करो, राइट। ये मैंने बताया भी था बेसिक्स में। तो यहाँ पे ओके, मैंने दो चीज़ें कॉपी कर ली हैं। So let me just copy this down, paste it here, and uh, let me again go back, copy this and paste it here. और इंस्टेड ऑफ कोर्स, मैं कोर्स पे नहीं जाऊंगा, अब मैं कहाँ पे जाऊंगा, मैं होम पे जाना चाहता हूँ, तो स्लैश रहेगा और यहाँ पे मैं कर दूंगा होम, एंड दैट्स इट। तो अगर मैं ये भी करता हूँ और मैं वापस से चलता हूँ, so now if you will see मेरे पास होम का भी यहाँ पे नेविगेशन आ गया। तो मैं होम पे क्लिक करूंगा तो I am in home page, course पे क्लिक करूंगा तो I am in course page, home course, home course, and this is it. तो अगर ये चीज़ क्लियर है तो चलो आगे बात करते हैं। अब यहाँ पे आप देखो तो मैंने लिंक को यहाँ पे यूज किया है, कोर्स को यहाँ पे, मतलब लिंक को यहाँ पे यूज किया है। अब I think this is not that good, like navigation अगर हमें बनाना है तो why not to create one component जिसमें कि हम नेविगेशन के बारे में मेंशन कर दें।
So instead of this doing repeated thing again and again, हम ये कर सकते हैं कि we can go to the source folder, create a new folder by the name of components, और इसमें एक फाइल बना देते हैं। कंपोनेंट्स मैंने क्यों रखा, मैंने पेजेस में क्यों नहीं रखा? बिकॉज वो कोई पेज नहीं है, कंपोनेंट है जिसको मैं यूज करने वाला हूँ, रीयूज करने वाला हूँ बार बार। सो दैट्स वाई मेरा पेज नहीं है वो। Navigation dot J S X, again यहाँ पे भी मैं लूंगा नेविगेशन और दिस इज इट। अब मुझे यहाँ पे क्या मेक श्योर करना है कि मैं यहाँ पे ये लिंक्स बेसिकली यूज़ कर लूँ, तो मैं यहाँ से ओके मैं सिंपली यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे जाऊँगा पेस्ट कर लूँगा, और दूसरी बार मैं फिर यहाँ से इस रिटर्न को पूरा कॉपी कर ले रहा हूँ और यहाँ पे पेस्ट। अब मुझे यहाँ पे कोर्स वोर्स तो नहीं, यहाँ पे मुझे सिंपली क्या चाहिए, एक तो लिंक चाहिए होम के लिए और दूसरी लिंक चाहिए मुझे यहाँ पे कोर्स के लिए, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा क्या, कोर्स, ठीक है। और इसको मैंने किया एक्सपोर्ट डिफॉल्ट नेविगेशन। चलो तो मेरे पास एक नेविगेशन कंपोनेंट आ गया। तो instead of now doing link again and again, मैं क्या कर सकता हूँ, इसको हटाऊंगा, यहाँ से भी इसको हटा देता हूँ सिंपली। अब मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, इंपोर्ट कर सकता हूँ। किसको इंपोर्ट कर सकता हूँ, मैं नेविगेशन को यहाँ पे इंपोर्ट कर सकता हूँ। तो import navigation in the same way I will copy this down और मैं यहाँ पे भी नेविगेशन को इंपोर्ट कर दूंगा। मैंने लिंक हटा दिया बिकॉज यहाँ पे भी लिंक की मुझे अब जरूरत नहीं पड़ने वाली, तो मैं यहाँ से भी हटा दे रहा हूँ और यहाँ से भी हटा दिया। अब मुझे सिंपली क्या करना है, क्योंकि भाई ये मेरा पेज है, पेज के ऊपर नेविगेशन होता है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा नेविगेशन और सिंपली ये यहाँ से कॉपी करूंगा और कोर्स के ऊपर भी लिख दिया नेविगेशन। तो भाई मैं कंपोनेंट को रीयूज तो कर ही सकता हूँ। मैंने नेविगेशन के अंदर अपने नेविगेशन की लिंक्स दे दी थी, link to home, link to course, सब मौजूद है यहाँ पे, और मैंने नेविगेशन कंपोनेंट का यहाँ यूज कर लिया, नेविगेशन कंपोनेंट का यहाँ पे भी यूज कर लिया। That's good, right? This is nice. Going back now, if you will see, okay, ठीक है, now it is not looking good CSS wise, इसमें CSS ऐड करना पड़ेगा, बट चलो इसको अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, let's let's do one thing, अभी के लिए ब्रेक दे देते हैं या तो ठीक है, अभी के लिए मैं यहाँ पे सिंपल एक ब्रेक लगा देता हूँ just to make it a little good. So now ठीक है, अभी इतना अच्छा नहीं लग रहा है navigation, again I will say it's CSS thing, तो हमें ऐड करना पड़ेगा, बट ठीक है अभी के लिए अगर हम देखें मेरे पास ये होम है, मैं कोर्स पे जा सकता हूँ, होम पे जा सकता हूँ, course home course home course home, so this is working good, right. Hmm, but यार अभी भी ना मज़ा नहीं आया। मज़ा क्यों नहीं आया कि ऐसे तो मान लो मैं कितने अभी यहाँ पे यू नो पेजेस बनाऊंगा, अब हर पेज में मैं बार बार जाके इसको इंपोर्ट करूं नेविगेशन को, क्या ये थोड़ी सही चीज़ है? क्या इससे बेटर तरीका नहीं है? मतलब बार बार नेविगेशन, हर जगह नेविगेशन नेविगेशन इंपोर्ट करो, कॉपी करो, पेस्ट करो, इट्स लाइक रिपीटेटिव थिंग जिसको हम बार बार कर रहे हैं, और I think as a programmer इसको हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं। So what should we do now? What we can do is, instead of using navigation at each and every page, we can actually take all these routes और इनको एक पैकेज के अंदर मैं रख दूंगा एज अ चिल्ड्रन और फिर इनका यूज करूं। मतलब समझ में आएगा अभी। अभी बस इतना समझो कि मैं क्या करने वाला हूं। मैं चाहता हूं कि यार बार बार मैं होम पेज पे, कोर्स पेज पे अभी मैं नेविगेशन को इम्पोज कर रहा हूं। मैं कह रहा हूं कि इम्पोज करने से अच्छा है क्यों ना हम एक होम कंपोनेंट और कोर्स कंपोनेंट जो है इसको एक सैंडविच की तरह बीच में यू नो रख दें और इसके ऊपर हम आराम से मतलब इसको एक चीज से हम लोग बंडल कर दें ताकि हर बार नेविगेशन होम पे भी दिखे और कोर्स पे भी दिखे। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। इसके लिए मैं क्या करूंगा, लेट्स से मैं एक नई फाइल बनाता हूं। लेट्स से इसका मैं नाम रख देता हूं रूट, ठीक है, रूट रख देते हैं, रूट डॉट जे एस एक्स। चलो यहाँ पे मैं कर देता हूँ कॉन्स्ट रूट और एक्सपोर्ट डिफॉल्ट रूट, ठीक है, और यहाँ पे रिटर्न, और अभी के लिए यहाँ पे मैं लेट से मेंशन कर देता हूँ एच वन आई या फिर रूट। चलो, और मैं क्या करूँगा, इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस मैं यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पे भी मैं एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, पाथ मेंशन करूंगा, पाथ में मैं यहाँ पे भी स्लैश मेंशन करूंगा और यहाँ पे मैं एलिमेंट भी मेंशन करूंगा और एलिमेंट में इस बार मैं रूट को मेंशन करूंगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ रूट, और डेफिनेटली मुझे अब इंपोर्ट करना पड़ेगा रूट को, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ इंपोर्ट रूट। अब मैं इस ऑब्जेक्ट में एक और चीज़ मेंशन करूंगा और वो एक और चीज़ होगी चिल्ड्रन। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लिखूंगा चिल्ड्रन और इस चिल्ड्रन में मैं अगेन एक एरे बनाऊंगा और उस एरे में ये जो दो ऑब्जेक्ट्स थे राइट, जो अभी अलग थे, मैं इसमें पास कर दूंगा कुछ इस तरह से। तो मैंने क्या किया, देखो कुछ अलग नहीं किया है, ध्यान से देखना। मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं इंडेंटेशन वाइज सही कर देता हूँ। मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया, मैंने इस ऑब्जेक्ट में पाथ मेंशन किया, एलिमेंट मेंशन किया, चिल्ड्रन को मेंशन किया, क्योंकि मैंने क्या कहा, मैं अब क्या करने वाला हूँ, इन सबको एक सैंडविच की तरह यूज करने वाला हूँ। So these will be the children और ये मेरा रूट होगा। अगर मैं इसे अभी सेव करता हूँ, ओके, और मैं चलता हूँ वापस से, तो ठीक है, अभी आप देखो कि यहाँ पे रूट लिख के आ रहा है। और अगर मैं यहाँ पे कोर्स पे भी जाता हूँ तो देखो अभी भी रूट लिख के आ रहा है। मतलब एक चीज़ तो पक्की है कि रूट जो है उसने अपनी छाप होम कंपोनेंट में भी छोड़ी हुई है, होम पेज में भी छोड़ी हुई है कह लो, और कोर्स पेज पे भी छोड़ी हुई है। तभी देखो हर जगह रूट दिख रहा है। अगर मान लो मैं कुछ गलत सलत यूआरएल डालूंगा तब रूट नहीं दिखेगा, देखना तब क्या आएगा, तब आएगा 404 एरर, कहेगा कि भाई ये पेज तो फाउंड ही नहीं करता। बट अगर मैं यहाँ पे कोर्स लिखता हूँ तो भी रूट है, और अगर मैं यहाँ से कोर्स हटाता हूँ तो भी रूट है। That's nice, that's very nice. अब अगर मुझे भाई ठीक है, ये यहाँ पे सी, अब मुझे रूट थोड़ी दिखाना है, मुझे तो यार होम कंपोनेंट और बेसिकली होम पेज और वो दिखाना है ना, क्या नाम है, कोर्स पेज दिखाना है। तो मैं क्या करूँगा, मैं बेसिकली यहाँ से इंपोर्ट करूँगा और यहाँ पे मैं इंपोर्ट करूँगा आउटलेट को फ्रॉम रिएक्ट राउटर डॉम। अब देखो कि मैं अगेन रिएक्ट राउटर डॉम को यूज़ कर रहा हूँ और instead of having H route आप लिख सकते हो, इसको लिखने का मन हो तो आप इसको हटा दो ऐसे के लिए, अभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसकी। मैं यहाँ पे क्या मेंशन कर दूंगा, मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा outlet. Now if I will save it, go back, now if you will see, वापस से मेरा होम पेज आ गया, कोर्स पे जाऊंगा तो कोर्स पेज आ गया। तो ये आउटलेट क्या कर रहा है, ये आउटलेट एक तरह से आप कह सकते हो चिल्ड्रन जो हैं मेरे रूट के, राइट, मेरे रूट के जो चिल्ड्रन हैं उनको दिखाने का काम ये आउटलेट कर रहा है। तो आउटलेट इज अ लाइक, जैसे अभी मैंने आपको जब दिखाया था इससे पहले रूट लिखा था तो रूट होम पे भी था, कोर्स पे भी था। अब आउटलेट लगा दिया और आउटलेट क्या दिखा रहा है, चिल्ड्रन को दिखा रहा है, तो वो होम को भी दिखा रहा है और चाइल्ड को भी दिखा रहा है, सॉरी कोर्स को भी दिखा रहा है। होम को कहाँ दिखा रहा है, होम पेज पे दिखा रहा है। चिल्ड्रन को कहाँ दिखा रहा है, चिल्ड्रन वाले पेज पे दिखा रहा है, मतलब कोर्स को, सॉरी चिल्ड्रन बोल रहा हूँ, कोर्स को कोर्स वाले पेज पे दिखा दे रहा है। ठीक है, ये तो तब भी सही है, बट अभी इससे नेविगेशन वाली प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं हुई, हो गई है। अगर आप ध्यान से देखो, मैं इस नेविगेशन को यहाँ से हटा दूंगा और मैं कोर्स से भी नेविगेशन को हटा दूंगा। ठीक, मैंने यहाँ से भी हटा दिया, यहाँ से भी हटा दिया। अगर आप वापस जाऊँ तो देखोगे नेविगेशन नहीं दिखेगा। ठीक, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है। अब मैं क्या करूँगा, क्योंकि मेरा रूट आउटलेट में मेरे दोनों चिल्ड्रन को रखे हुआ है, जो कि होम पेज है और कोर्स पेज है, मैं सिंपली यार यहीं पे जाऊंगा और नेविगेशन को यहीं पे इंपोर्ट करा लूंगा, क्योंकि मेरा रूट हर जगह है। मेरा रूट होम पे भी था और मेरा कोर्स पे भी था, ये हम लोगों ने देखा था रूट जब लिख के आ रहा था। तो मैंने लिख दिया भैया नेविगेशन, नेविगेशन, और सिंपली अब इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं, इंपोर्ट नेवी नेविगेशन। ओके, मैं इसको डिटेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, तो नेविगेशन और current directory navigation dot J S X. और मैंने आई थिंक नाम गड़बड़ वो कर लिया है, नेविगेशन नेविगेशन नेविगेशन।
क्या कर रहा हूँ मैं गलत यार, यहाँ पे क्यों आ रहा है रेड? कंपोनेंट को इंपोर्ट करना भूल गया क्या? अब मैंने फ्रॉम नहीं लगाया, see see that's the thing, मैंने क्या कहा, सब होता रहता है। अब यहाँ पे नेविगेशन आ गया, अब मैं यहाँ पे नेविगेशन को सिंपली यूज कर सकता हूँ। Going back now if you will see, मेरा नेविगेशन होम पे भी है, कोर्स पे भी है, होम पे भी है, कोर्स पे भी है, home course, course home. This is nice right, isn't it? This is very nice, क्योंकि अब मुझे बार बार नेविगेशन को कहीं पे मेंशन नहीं करना है, मुझे बस एक जगह मेंशन करना है, वो मेरे रूट वाले पे करना है। वहाँ पे मैंने नेविगेशन लिख दिया, अब मेरा रूट टेक केयर करेगा कि वो मेरे होम पेज पे भी हो और मेरे किस पे, कोर्स पेज पे भी हो। And that's it. Let's have a quick summary of it. क्या किया हमने यहाँ पे, बहुत सिंपल सी चीज़, वही चीज़ की क्रिएट ब्राउजर राउटर वही वाला यूज़ किया, कुछ अलग नहीं किया, वही क्रिएट ब्राउजर राउटर में वही एरे भी यूज़ की, बस पाथ और एलिमेंट जो अभी तक हम प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे थे उसके बाद एक और प्रॉपर्टी ऐड कर दी, और वो प्रॉपर्टी भी कुछ ऐसी अनोखी नहीं है भैया, चिल्ड्रन है वो, बच्चे हैं बस। और बच्चे में भी क्या है, बच्चे में भी यार यही ऑब्जेक्ट ही है। कौन से ऑब्जेक्ट हैं यार, वही ऑब्जेक्ट पाथ एलिमेंट वाले हैं, कर दिया मेंशन, इतना कर दिया और कुछ चेंज नहीं किया, देखो सब कुछ वही है, बस अपने रूट पे गए। अब हमें इतना पता चल गया कि रूट के बच्चे कौन है, भाई रूट के बच्चे ये दोनों हैं, बहुत अच्छी बात है भाई, अगर रूट के बच्चे ये दोनों हैं तो आउटलेट के थ्रू हमने उन बच्चों को डिटेक्ट कर लिया है ना। जैसे आउटलेट तो हम लोग कुछ सुनते हैं ना, आउटलेट है, ये आउटलेट पे चले जाओ, वो आउटलेट पे चले जाओ, तो आउटलेट बच्चे ही उसका आउटलेट बन गए, ठीक है। और क्योंकि अब नेविगेट, जैसे हमने देखा था कि अब क्योंकि ये भैया पेरेंट है तो पेरेंट तो बच्चों के साथ हर समय रहने वाला है, ऐसा थोड़ी कि कहीं कहीं पे रहेगा कहीं कहीं पे नहीं रहेगा। तो भाई बच्चे अभी छोटे हैं तो पेरेंट को हर समय साथ रहना पड़ेगा ना, तो रूट भी जो है वो पूरे टाइम अपने इन पेजेस के साथ ही रहता है। तो इसीलिए मैंने क्या किया, इस रूट के अंदर मैंने नेविगेशन को मेंशन कर दिया। अब अगर जिस तरह से हमारे, अब मान लो ये रूट को अच्छा भगवान मान लो, चलो भगवान मान लो, और फिर नेविगेशन अब एक तरह पेरेंट मान लो, तो अब भाई अगर भगवान जहाँ जहाँ मौजूद है वहाँ वहाँ उनके पेरेंट भी मौजूद हैं, वहाँ वहाँ बच्चे भी मौजूद हैं, और काम बन गया हमारा, ठीक है। और इस तरह से हमारा ये पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। तो अभी हमारी एप्लीकेशन देखो बहुत बढ़िया वर्क कर रही है, नो डाउट बहुत मज़ेदार है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, खुशी भी हो रही है, चलो सही है। बट क्या हो अगर किसी ने यहाँ पे कोई गलत यूआरएल डाल दिया? देखो अगर मैं यहाँ पे कोई गलत यूआरएल डालता हूँ तो ऑटोमेटिकली जो मेरा React.js का कोड है वो क्या कर रहा है, ऑटोमेटिकली बेसिकली मेरी हेल्प कर रहा है। हेल्प कैसे कर रहा है, जैसे ही मैं कोई गलत कोड डालता हूँ तो मेरा React.js का कोड खुद ही एक एरर भेज देता है 404 का। 404 एरर का मतलब है कि ये पेज एग्जिस्ट नहीं करता है, ये पेज नहीं फाइंड किया जा पा रहा है। बट चलो ये तो अच्छा है, एक एरर है, सीधी सी बात है, ये बढ़िया है, क्योंकि एक यूजर अगर कोई गलत यूआरएल डाल रहा है तो उसे पता चल जाए। बट अगर हमें इसको कस्टमाइज करना हो तो क्या करें? अब यहाँ पे कस्टमाइज तो नहीं है, ये मेरे हिसाब से तो आ नहीं रहा है, पर हो सकता है मैं अपने हिसाब से चाहूँ कि यार ये जो एरर आ रहा है ना मैं अपने हिसाब से डिस्प्ले कराना चाहता हूँ, इस तरह से नहीं चाहता हूँ कि hey developer you can provide a better UX. अब ये तो ये हम लोग को समझ में आ रहा है, बट हमारे यूजर्स को थोड़ी समझ में आने वाला है।
तो इन्होंने देखो यहाँ पे सोल्यूशन दिया हुआ है। इन्होंने क्या कहा है कि you can provide a better UX than this when your app throws errors by providing your own error boundary. अभी हम बात करेंगे इनकी बाद में, बट अभी के लिए ये देखो error element prop on your route. तो क्या रह गया यार, अगर आप इसका यूज कर लो तो आपका काम बन जाएगा। तो हम कहेंगे अच्छा चलो देखते हैं। मैंने कॉपी कर लिया। मैं यहाँ पे पहले एक एरर पेज बना लेता हूँ, इसका नाम रख देते हैं एरर डॉट जे एस एक्स और const error export default error, nice. और यहाँ पे मैं कुछ एरर ले लेता हूँ, जैसे मैं चाहता हूँ एरर जो है ना वो आए, फॉर एग्जांपल एरर या फिर 404, ठीक है, 404 एरर, ठीक है। और यहाँ पे हम कुछ ऐसे page, page does not exist, चलो ये मैंने कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे जैसे मैंने ये पाथ मेंशन किया है, एलिमेंट मेंशन किया है, मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा एरर एलिमेंट को, और इस एरर एलिमेंट में मैं मेंशन कर दूंगा अपने किसको, आप लोग समझ ही गए होंगे, इंपोर्ट एरर को, और यहाँ पे मैं सिंपली यूज कर लूंगा error, and that's it. Now if I will go back, refresh, here it is. Isn't it good? Now we have our own custom error page. अगर कोई कभी कोई भी गलती करता है, राइट? अभी तक जो एरर पेज था वो हमें React JS प्रोवाइड कर रही थी, बट अब हम जो भी अपने हिसाब से, अब यहाँ पे तो चलो मैंने कोई CSS use नहीं किया तो ये बहुत ही अजीब सा लग रहा है, but if you want to have a good error page in your web application, आप आराम से रख सकते हो। आप क्या करोगे, सिंपली यहाँ पे कुछ भी इमेज ले लो या फिर कुछ भी कर दो, और सिंपली अगर कोई भी गलत यूआरएल को पेस्ट करेगा तो he will see this 404 error page. अगर ये चीज़ क्लियर है तो आज के लिए हमारी क्लास इतनी ही थी। सो आई होप अब आपका कॉन्सेप्ट Single Page Application को लेकर के पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे हम लोग बात करेंगे यूज कंटेक्स्ट के बारे में। तो चलिए मिलते हैं।